नमस्कार। NIOS के सभी शिक्षार्थियों का स्टूडियो में स्वागत है। आज हम भारतीय दर्शन के तहत सांख्य दर्शन के परिचय के रूप में भाग चार विषय को पढ़ेंगे। इसके अंतर्गत हमने इससे पहले सांख्य दर्शन के अन्य तत्वों को पढ़ा, बहुत सारे विषयों को पढ़ा। उसके तहत ही आज हम पढ़ेंगे कि पुरुष बहुत्वम, क्या पुरुष एक है या बहुत्व है, इस पर सांख्य दर्शन अपनी क्या राय रखता है, सांख्य दर्शन किस प्रकार से प्रतिपादित करता है कि पुरुष बहुत्व है। क्योंकि हम इससे पहले के भाग में भी हमने बताया था कि वेदांत दर्शन के यहाँ जहाँ पर कि वो एक पुरुष की बात करते हैं, आत्मा की बात करते हैं, जीवात्मा और परमात्मा वहाँ एक ही रूप में है, लेकिन सांख्य दर्शन का मत इनसे अलग है। सांख्य दर्शने पुरुष बहुत्वम स्वीकरोति, अर्थात सांख्य दर्शन में पुरुष बहुत्व को स्वीकार किया जाता है और पुरुष बहुत्व के पीछे वो बहुत सारे अपने प्रमाण भी प्रस्तुत करता है कि किस प्रकार से पुरुष बहुत्व है। बहुत हर एक जगह अन्य अन्य जगह पर पुरुष बहुत्व को किस प्रकार से प्रमाणित किया जा सकता है, इन बातों को सांख्य दर्शनकार विभिन्न प्रमाणों के द्वारा, विभिन्न हेतुओं के द्वारा इसे प्रमाणित करते हैं। इसमें सांख्य ही प्रतिपुरुषम भिन्नः पुरुषः जीवात्मा इति, अर्थात सांख्यकार जो होते हैं, जो सांख्य दर्शनकार हैं, वो प्रतिपुरुषम भिन्नः पुरुषः जीवात्मा इति मन्यते, अर्थात हर एक पुरुष के शरीर में, हर एक पुरुष में अलग अलग जीवात्मा है, इसलिए पुरुष बहुत्व ये सिद्ध होता है। अगर हर पुरुष में एक ही आत्मा होती तो सभी के व्यवहार भी समान होते, लेकिन समान नहीं होते हैं, इसलिए पुरुष बहुत्व है ऐसा सांख्य दर्शन सिद्ध करता है कि पुरुष बहुत्व उसका मत जो है बिल्कुल सही है। जन्म निधनेन्द्रियाणाम प्रतिपुरुष भेद दर्शनात्, बताते हैं कि अगर पुरुष एक होता तो एक के ही जन्म होने से सारा सभी का जन्म हो जाता, एक की ही मृत्यु हो जाने से सभी की मृत्यु हो जाती है, एक के इंद्रिय के कार्य करने से सभी के इंद्रिय काम करने लगते, परंतु ऐसा तो होता नहीं है।
जगत में हम देखते हैं कि सभी अलग-अलग इंद्रियों का प्रयोग करते हैं, सभी का अलग-अलग जन्म होता है, सभी की अलग-अलग मृत्यु होती है। तो इस प्रकार से पुरुष बहुत्व सिद्ध होती है। तो सांख्य दर्शन का ये मत कि जन्म अलग-अलग जन्म होने से, अलग-अलग मृत्यु होने से, इंद्रियों के अलग-अलग व्यवहार करने से प्रतिपुरुष भेद दर्शनात् पुरुष बहुत्वम इति सिद्धम भवति। अतः पुरुष बहुत्व को सांख्य दर्शन ने सिद्ध किया है, माना है। इसके पीछे और भी कई सारे उन्होंने कारण दिए हैं। इसे सर्वेषाम एक काल प्रवृत्त्याभावात्। सांख्य कारिका में ईश्वर कृष्ण जी कहते हैं कि सर्वेषाम एक काल प्रवृत्त्याभावात्। अगर एक पुरुष होगा तो एक ही प्रकार की प्रवृत्ति सभी की होनी चाहिए। एक काल में सभी की एक ही प्रकार की प्रवृत्ति होनी चाहिए, जो कि नहीं दिखता। सामान्य व्यवहार में ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। तो सामान्य व्यवहार में हर एक व्यक्ति अलग-अलग समय में अलग-अलग प्रकार के व्यवहार करते हैं। तो फिर एक पुरुष को हम कैसे माने? तो यहाँ पर सर्वेषाम एक काल प्रवृत्ति के अभाव होने से एक ही समय में एक ही प्रकार की प्रवृत्ति कभी किसी में नहीं दिखती है। इस प्रकार के व्यवहार का अभाव होने से पुरुष बहुत्व की सिद्धि होती है, पुरुष एकत्व प्रमाणित नहीं होता है। तो सांख्य दर्शन का यह मत बहुत ही युक्ति संगत प्रतीत होता है और एक काल की प्रवृत्ति को बहुत ही सही तरीके से उन्होंने प्रमाणित किया हुआ है। सत्वादि गुणानाम भेद दर्शनात्, जो सत्व, रज और तम ये तीन गुण होते हैं, सभी व्यक्तियों में अलग-अलग प्रकार से देखे जाते हैं। किसी के व्यवहार में सत्व गुणों की प्रधानता देखी जाती है, किसी के व्यवहार में तमोगुण के प्रधानता अधिक देखी जाती है, किसी में रजोगुण की प्रधानता अधिक देखी जाती है। तो अलग-अलग व्यक्ति में, अलग-अलग लोगों में जो इन गुणों का भेद दिखाई देता है। जब भेद दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि पुरुष बहुत्व है, पुरुष एकत्व नहीं है, एक पुरुष नहीं है। तो पुरुष बहुत्व की सिद्ध के लिए ये सत्वादि गुणों का भेद देखने से पुरुष बहुत्व की बात बिल्कुल सिद्ध होती है, प्रमाणित होती है। और कई सारे ऐसे भी उदाहरण हैं। जनन मरण करणानाम प्रतिनियमात्, जन्म होना, मृत्यु होना प्रतिनियमात अलग अलग होते हैं। किसी का जन्म कभी होता है, किसी का जन्म कहीं होता है, कोई कहीं और जन्म लेता है, कोई अन्य क्षेत्र में जन्म लेता है, कोई किसी अन्य समय में जन्म लेता है, कोई किसी अन्य समय में मृत्यु को प्राप्त करता है। अर्थात सभी के जन्म, मरण और व्यवहार सभी कुछ अलग अलग है। जब सभी के अलग अलग हैं तो एक की बात नहीं हो सकती, सभी अलग की बात हो सकती है। तो इसलिए सांख्य कारिका में पुरुष बहुत्व की सिद्धि मानी गई है, पुरुष बहुत्व को स्वीकार किया गया है और ये बात बिल्कुल ही प्रमाणित है। इसी तरीके से और भी एक आ, कारण इसमें बताया जाता है, एक और प्रमाण दिया जाता है, अयुग अयुगपत प्रवृत्तिश्च, अर्थात प्रवृत्ति लोगों की जो है इकट्ठा नहीं है, सभी के व्यवहार एक साथ एक समय पर एक ही रूप से नहीं है, बल्कि कैसे हैं तो अयुगपत प्रवृत्तिश्च, युगपत प्रवृत्ति लोगों की नहीं है, एक साथ की प्रवृत्ति लोगों की नहीं है। अगर पुरुष एकत्व है, सभी पुरुष एक है, तो युगपत प्रवृत्ति होनी चाहिए। जब कोई मैं अभी पढ़ा रहा हूँ तो जो दूसरा व्यक्ति है, दूसरा पुरुष है, उसको भी पढ़ा रहा होना चाहिए। मैं अगर आ, खेल रहा हूँ तो दूसरे को भी खेल रहा होना चाहिए। तो ऐसा तो नहीं होता है। इसलिए इसलिए पुरुष क्या है, बहुत्व है। इसीलिए यहाँ पर जो ये हेतु दिया गया अयुगपत प्रवृत्तिश्च, अर्थात युगपत प्रवृत्ति इकट्ठी प्रवृत्ति नहीं है, एक, एक साथ प्रवृत्ति लोगों की नहीं हो रही है, बल्कि अलग अलग प्रवृत्ति हो रही है। अलग अलग व्यवहार होने के कारण पुरुष बहुत्व सिद्ध होता है। त्रैगुण्य विपर्ययात, तीन जो गुण है, सत्व गुण, रजोगुण और तमोगुण, इन तीनों गुणों के विपर्यय होने से किसी में कोई गुण, किसी में कोई गुण, किसी में किसी गुण की मात्रा अधिक, किसी में किसी गुण की मात्रा अधिक होने से क्या हो रहा है कि त्रैगुण्य विपर्ययात जो है पुरुष बहुत्व की सिद्धि हो रही है। तीनों गुणों की अलग अलग होने से, अलग अलग प्रकार के होने से, अलग गुणों के होने के कारण अलग अलग व्यवहार लोगों के होते हैं, अलग अलग भाषाएं होती है, अलग अलग बातचीत होते हैं, अलग अलग रहन सहन होता है। तो सब कुछ अलग अलग होने से पुरुष बहुत्व की सिद्धि होती है, क्योंकि इसके पीछे का कारण सत्व, रज और तम होता है। और ये सत्व, रज, तम भी सभी व्यक्ति में अलग अलग रूप से, अलग अलग तरीके से, अलग अलग मात्रा में सन्निहित होते हैं। इसलिए यहाँ पर पुरुष बहुत्व की सिद्धि इस हेतु के द्वारा होती है।
पुरुष बहुत्व की सिद्धि के बाद में हम आज देखेंगे कि ईश्वर के बारे में सांख्य दर्शन क्या कहता है। क्या ईश्वर है या ईश्वर नहीं है? ईश्वर के बारे में <clears throat> जब बाकी अन्य दर्शन का मत है, जो सभी दर्शन करीब जितने भी षड दर्शन हैं, इस छहों दर्शन ईश्वर को मानते हैं और इसी के आधार पर कुछ दर्शन को ईश्वरवादी दर्शन और कुछ दर्शनों को अनीश्वरवादी दर्शन की संज्ञा में गिना जाता है। तो जहाँ पे जो तीन हमने सबसे पहले भाग में बताया था कि जो तीन नास्तिक दर्शन हैं वो वेद को नहीं मानते हैं, इसलिए नास्तिक दर्शन है। तो ईश्वर को मानना या ईश्वर को नहीं मानना ये नास्तिक या आस्तिक होने का प्रमाण नहीं है। ईश्वरवादी दर्शन और अनीश्वरवादी दर्शन देखा जाता है। तो सांख्य दर्शन की प्रवृत्ति कैसी है? क्या सांख्य दर्शन ईश्वरवादी दर्शन है या अनीश्वरवादी दर्शन है? तो प्रमाणाभावात न तदीश्वरस्य सिद्धि ही, अर्थात जो सांख्य दर्शन है वो ईश्वर को नहीं मानते हैं। इनके जो आदि प्रवर्तक कपिल मुनि हैं, कपिल मुनि के जब सांख्य सूत्रों को पढ़ा जाए, जो देखा जाए, तो वहाँ कहीं पर भी ईश्वर की चर्चा नहीं होती। इसीलिए कई बार अन्य लोग इस पर अनीश्वरवादी होने का आक्षेप करते हैं, बताते हैं कि भारतीय दर्शनों में जो सांख्य दर्शन है वो अनीश्वरवादी दर्शन है, वो ईश्वर को नहीं मानता है। तो अब लेकिन बाद के जो परवर्ती अन्य आचार्य हुए उन्होंने इसको प्रमाणित अपने अलग तरीके से किया कि वो किस प्रकार से ईश्वरवादी दर्शन है या अनीश्वरवादी दर्शन है, इसको हम आगे के हेतु में देखेंगे। तो प्रमाणाभावात न तदीश्वरस्य सिद्धि, प्रमाण के अभाव में ईश्वर की सिद्धि संभव नहीं है। अर्थात कोई भी प्रमाण, जब प्रमाण की बात आती है तो सांख्य दर्शन तीन प्रकार के प्रमाणों को मानता है। वो प्रमाण, प्रमाण के रूप में प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द, ये तीन प्रमाण को सांख्य दर्शन मानता है। तो सांख्य दर्शनकार, सांख्य दर्शन के आचार्य या सांख्य दर्शन के जो मर्मज्ञ हैं वो बताते हैं कि ना तो ईश्वर की सिद्धि प्रत्यक्ष से हो सकती है, प्रत्यक्ष अर्थात इंद्रियार्थ सन्निकर्ष से, इंद्रिय के द्वारा उसे देखा नहीं जा सकता, ईश्वर को कोई देख नहीं पाता है, इसलिए प्रत्यक्ष से ईश्वर की सिद्धि नहीं हो सकती। अनुमान के द्वारा भी ईश्वर की सिद्धि संभव नहीं है, ऐसा सांख्य दर्शन के आचार्य कहते हैं, और शब्द के द्वारा भी उस इसको ईश्वर को सिद्ध नहीं किया जा सकता है। इसलिए तीनों प्रमाणों के द्वारा, सांख्य दर्शन के बताए हुए तीनों प्रमाणों के द्वारा ईश्वर की सिद्धि नहीं हो रही है, इसलिए ईश्वर नहीं है ऐसा मत सांख्य दर्शन की पूर्ववर्ती आचार्य उपस्थापित करते हैं। संबंधाभावात न अनुमानम। अब हमने तीनों प्रमाण की बात की, तो यहाँ पर ये बताते हैं कि संबंध के अभाव होने से किसी भी प्रकार का संबंध ही नहीं है तो हम अनुमान प्रमाण के द्वारा ईश्वर की सिद्धि नहीं कर सकते। मैंने पहले प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द तीनों की बात की थी। वस्तुतः बाकी जो अन्य दर्शन हैं वो ईश्वर की सिद्धि के लिए वहाँ भी प्रत्यक्ष के द्वारा, शब्द के द्वारा और उपमान के द्वारा ईश्वर की सिद्धि नहीं होती है। अन्य दर्शन भी अनुमान के द्वारा ही ईश्वर की सिद्धि करते हैं। इसलिए यहाँ पर सांख्य सूत्र में महर्षि कपिल ने अनुमान की बात की और यहाँ बता रहे हैं कि संबंध के अभाव होने से ईश्वर की अनुमान के द्वारा सिद्धि करना व्यर्थ है, ईश्वर की सिद्धि अनुमान के द्वारा नहीं कर सकते हैं, तो क्योंकि बाकी अन्य दर्शनों ने ही अनुमान को ही माना है, इसलिए इन्होंने कहा कि अनुमान के द्वारा ईश्वर की सिद्धि नहीं की जा सकती है। आचार्य विज्ञान भिक्षु सेश्वरम साधयति। लेकिन महर्षि कपिल के बाद जब परवर्ती कुछ आचार्य हुए, उन आचार्यों में विज्ञान भिक्षु का नाम आता है, जिन्होंने सांख्य पे बहुत अच्छे अपने सिद्धांत प्रतिस्थापित किए, बहुत सारी बातों को स्पष्ट उन्होंने किया और उन बातों को स्पष्ट करते हुए आचार्य विज्ञान भिक्षु ने सेश्वर अर्थात ईश्वर के साथ सांख्य दर्शन को प्रमाणित करने का प्रयास किया। अर्थात आचार्य विज्ञान भिक्षु ईश्वर है, इस प्रकार के मत को उन्होंने साधा, इस प्रकार के मत को उन्होंने स्थापित किया और विज्ञान भिक्षु से लेकर के ही जो सांख्य दर्शन पर एक आक्षेप आता था कि सांख्य दर्शन जो है अनीश्वरवादी दर्शन है, उस आक्षेप को हटाने का प्रयास विज्ञान भिक्षु ने अपने ग्रंथों के माध्यम से किया, अपने विचारों के माध्यम से किया और बाद के जो परवर्ती अन्य आचार्य हुए, उन सभी आचार्यों ने इन बात को मानते हुए अपने अपने मत ईश्वर सिद्धि के लिए ही दिए और ईश्वर को माना भी।
तत्सन्निधानात् अधिष्ठातृ तत्वम मणिवत। अब ईश्वर नहीं है, इसके लिए इन्होंने जो है मणिवत, मणि की तरह जब मणि को कहीं रख दिया जाता है तो मणि के छुपे होने से फिर उस क्या होता है कि उसका प्रकाश अपने आप होता है। तो उसके प्रकाश होने से ईश्वर की जिस प्रकार से मणि सिद्ध होता है, उसी प्रकार ईश्वर कुछ न ईश्वर के कार्यों से कहीं कुछ जो प्राकृतिक कार्य होते हैं उससे ईश्वर की सिद्धि होती है, ऐसा परवर्ती आचार्यों ने कहा है। ईश्वरस्य सन्निधि मात्रेण प्रकृतौ चैतन्यम व्यापारस्य यथा चुंबक सान्निध्येन लौहे। अब ईश्वर की सिद्धि के बारे में यहाँ पर जो परवर्ती जो आचार्य बाद वाले आचार्य हुए हैं, उन्होंने ईश्वर की सिद्धि के लिए बहुत सारे अन्य मत भी दिए। उन मतों में बताया इन्होंने ईश्वर से सन्निधि मात्रेण प्रकृतौ चैतन्यम व्यापारस्य। प्रकृति में चेतनता है और प्रकृति में व्यापार है, व्यवहार है। और वो व्यवहार कैसे है? जिस तरीके से चुंबक के सानिध्य में लोहा लोहा जब चुंबक के सानिध्य में जाता है या चुंबक जब लोहे के सानिध्य में जाता है तो कोई न कोई व्यवहार होता है। उसी प्रकार की व्यवहार की बात यहाँ पर सांख्य दर्शन में ईश्वर के संदर्भ में किया गया है। सही सर्वविद सर्वकर्ता, और उसमें बताया है कि वही ईश्वर जो है सर्वविद है और सर्वकर्ता है, सभी के करता है। प्राकृतिक रूप से जो कुछ भी घटनाएं संसार में घटती है, जो कुछ भी बातें होती है, उन सभी बातों के पीछे वो ईश्वर ही है। और वो ईश क्या, ईश्वर क्या है? सर्ववित है, सर्वकर्ता है, सभी कार्यों को करने वाला एकमात्र वही ईश्वर है। इस प्रकार की सिद्धि परवर्ती आचार्यों ने सांख्य दर्शन में की। धन्यवाद। आज स्टूडियो में इतना ही, और फिर हम लोग अगले भाग में फिर और कुछ पढ़ेंगे।